हेलो दोस्तों, हम लोग नरेशन का सॉल्यूशन करेंगे क्वेश्चन नंबर 301 से इस इस एपिसोड में वीडियो सॉल्यूशन के। 301 में he said to his son do not smoke. ये एक तरह का एडवाइस है ना, और एडवाइस में हम लोग जानते हैं कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह टू का यूज़ करते हैं, लेकिन निगेटिव है तो टू के पहले नॉट लगा देंगे, तो इस तरह से तीसरा हो जाएगा। टू के पहले नॉट लगाएंगे, टू के बाद नहीं। तो ये advised his son not to smoke. चलिए 302 में आते हैं। She said I will now take rest for some time. उसने कहा कि मैं थोड़ी देर के लिए रेस्ट करूंगी, ठीक है। तो देखिए सेड के बाद कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह दैट होगा, और सेड रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है इसलिए विल का वुड हो जाना चाहिए, और आई फर्स्ट पर्सन she के अनुसार शी में बदल जाएगा, नाउ का then हो जाएगा, है ना। तो इस तरह से 302 का भी तीसरा ऑप्शन सही होगा। 303, the receptionist said to Umesh please be seated and wait for your turn. देखिए भाई, ये जो है रिसेप्शनिस्ट बोल रही है प्लीज, तो प्लीज का मतलब वो रिक्वेस्ट कर रही है ना, तो रिक्वेस्ट में भी टू लगाते हैं, तो हो जाएगा द रिसेप्शनिस्ट रिक्वेस्टेड। सेड के साथ टू होता है, सेड टू उमेश, लेकिन रिक्वेस्टेड टू उमेश नहीं होगा, रिक्वेस्टेड उमेश होगा। द रिसेप्शनिस्ट रिक्वेस्टेड उमेश, है ना, और रिक्वेस्ट है तो इसके बाद दैट भी नहीं लगेगा, टू लगेगा। तो to be seated and to wait for his turn, option number 4, ठीक है। 304 का देखिए क्या होता है। He exclaimed that it was a very graceful animal. देखिए बच्चों, क्या है कि ये इनडायरेक्ट नरेशन दिया हुआ है, है ना, और डायरेक्ट नरेशन बनाना है। ये थोड़ा आप लोगों को टफ लग सकता है। इसके लिए सबसे सरल तरीका क्या है ना, उल्टा चलना शुरू कर दीजिए। मतलब जो ऑप्शंस हैं उनको डायरेक्ट नरेशन में जो ऑप्शन दिए गए हैं उनको इनडायरेक्ट नरेशन में बदल बदल के देखिए कि किसका इनडायरेक्ट नरेशन एग्जैक्टली सेम आ जाता है। शुरुआत में आपको यही करना होगा, फिर धीरे धीरे क्या होगा ना कि आपका दिमाग बहुत अच्छे से ट्रेंड हो जाएगा, तो आप सीधे सीधे इनडायरेक्ट नरेशन से डायरेक्ट नरेशन पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो हमारा है पहला, he exclaimed what a graceful animal, है ना, तो एक्सक्लेम्ड that हो जाएगा, it was a very graceful animal. तो यहाँ पर हमको मिल गया 304 का पहला ऑप्शन ही सही मिल गया, ठीक है। तो पहला ऑप्शन आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 305, Caroline said will you come to my party on Saturday. तो ये बात तो पूछने वाली बात है, यानी क्वेश्चन है। आप समझ पा रहे हैं कि क्या है, ये एक क्वेश्चन है, है ना। तो कैरोलिन आस्क्ड हो जाएगा। यस नो क्वेश्चन है तो इफ या वेदर लगाएंगे, दैट तो लगेगा नहीं, है ना। तो आस्क्ड वाला एक ही ऑप्शन, दो ऑप्शन है, पहला और तीसरा। पहला में दैट लगा दिया इसलिए वो ख़त्म हो जाएगा, तीसरा में इफ लगा इसलिए वो वाला सही हो जाएगा। 305 का तीसरा।
तीन से छः, तीन सौ छः है ना। Babu said I have told my friends you will be here. तो देखिए भाई इसमें सीधा सीधा हो जाएगा बाबू सेड that होगा ना, और I have है प्रेजेंट परफेक्ट, रिपोर्टिंग पर पास्ट रहने के कारण वो पास्ट परफेक्ट में ही हैड में बदल जाएगा, ठीक है। ऐसा है पहला और चौथा में, ठीक है। और बाद वाला जो आई है कि you will be here, तो यू जो है ये आई में बदल सकते हैं इसको हम लोग, है ना। तो Babu said that he had told his friends that I would be, a here का देयर करना पड़ेगा, तो हेयर का जब देयर करना है तो पहला एलिमिनेट हो गया, चौथा बच गया, तीन सौ छः का चार। तीन सौ सात, he said to me I will have been digging the ground for half an hour. तो he told me that he would have been, told me that reporting verb said है, पास्ट है, तो इसलिए विल का वुड हो जाएगा। तो ऐसा है तीसरा और चौथा में, लेकिन आई जो फर्स्ट पर्सन है ही के साथ ही में बदलेगा, इसलिए तीसरा ऑप्शन हो जाएगा तीन सौ सात का। तीन सौ आठ, Monica Cheng asked Ryun are you going to visit Germany. तो Monica Cheng asked Ryun if, है ना, इफ क्यों होगा भाई, क्योंकि यह यस नो क्वेश्चन है, और आर है तो वाज वेयर में बदलना चाहिए। पहला एलिमिनेट हो गया, इज में बदल दिया, दूसरा हेड में बदल दिया, तीसरा में भी हेड में बदला है इसलिए ख़त्म हो गया, चौथा में वाज में बदला है तो चौथा बच जाएगा, तीन सौ आठ का चौथा नंबर ऑप्शन सही होगा। तीन सौ नौ, you said to me I am going to America, तो हो जाएगा you said to me, तो you told me हो जाएगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह दैट होगा, और I first person subject you के हिसाब से बदल जाएगा यू में, और यू के साथ वेयर लगना चाहिए, है ना। You said to me तो he told me that, you told me that, तीसरा में देखिए मिल जाता है you told me that, I जो यू के हिसाब से यू में बदल गया, और रिपोर्टिंग वो पास्ट था तो is is I am का is R M का वाज वेयर होगा तो you where हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन तीन सौ नौ का। तीन सौ दस का देखिए, you said to me, जैसे you said to me पहले तो you told me कर दीजिए, कहाँ कहाँ एक ही सेकंड ऑप्शन में, that she is, she third person no change, लेकिन इज का was, my sister, my first person है यू के अनुसार से your sister, तो तीन सौ दस का दो हो गया। तीन सौ ग्यारह, the professor said have you cleared your last semester papers, तो सेड नहीं होगा, आस्क्ड हो जाएगा, इफ या वेदर चलेगा, ठीक है। और यू जो है आई में बदल जाएगा क्योंकि प्रोफेसर ने मुझसे पूछा, तो प्रोफेसर आस्क्ड।
इफ़ या वेदर I had, है ना, हैव यू क्लियर्ड है तो प्रेजेंट परफेक्ट से पास्ट परफेक्ट में बदलेगा ना जी, और सब्जेक्ट के बाद ऑक्सिलरी वर्ब चला जाएगा, तो दूसरा ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। 312 का एक पहले ही बोल दिए देखते के साथ एकदम धड़ाक से, क्यों बोल दिए तो देखिए <laughs> the traffic constable said to us stop, रुको, तो ट्रैफिक कांस्टेबल क्या बोलेगा, ऑर्डर ही करेगा ना ही, और ऑर्डर वाले में टू लगता है, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह टू स्टॉप हो जाएगा, और टू के बाद तो we one ही आएगा, इसलिए 312 का एक फटाक से हमने बोल दिया देखते के साथ। 313, ठीक है, I went for a long walk yesterday said Moni Kavya, ठीक है, तो Moni Kavya said that she had gone, past indefinite से पास्ट परफेक्ट में, for a long walk yesterday है तो the day before कर दीजिए, 313 का 2 हो जाएगा। 314 अलास है, अलास है इसका मतलब है कि रिग्रेट का फीलिंग आएगा, सारे में रिग्रेट का फीलिंग दिया है, उसके आधार पे आप एलिमिनेट नहीं कर सकते, कोई बात नहीं। How I have wasted my fortune, that he had wasted his fortune, regret that, देखिए प्रेजेंट परफेक्ट से पास्ट परफेक्ट में बदलेगा ही तो है ना, है ना, तो पहला पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस कर दिया, गलत हो गया। दूसरा में तो रिपोर्टेड स्पीच ही बदल दिया है, हालाँकि वो भी सही है लेकिन उतना परफेक्ट नहीं है। तीसरा में प्रेजेंट परफेक्ट रहने दिया, इसलिए भी गलत है, इसलिए चौथा ऑप्शन हो जाएगा 314 का। 315, Mister Ronald said don't vote for Otis because he is irresponsible, ना। देखिए don't vote we one से या don't plus we one से स्टार्ट हो गया, इसका मतलब कोई एडवाइस है, ऑर्डर है, कुछ इंपरेटिव मूड है, तो इंपरेटिव मूड रहेगा भाई साहब तो टू प्लस टू लगेगा कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह, और डोंट लगा हुआ है इसलिए टू के पहले नॉट लगेगा। देखिए कौन कौन सा है, पहला है, अब देखिए पहला भी हो सकता है लेकिन तीसरा भी हो सकता है, चौथा भी हो सकता है, है ना। He is irresponsible है तो he was करना पड़ेगा, he is responsible है तो he was irresponsible, है ना। तो Mister Ronald told us not to vote for Otis because he lacked responsibility, he was irresponsible. भाई साहब हमको पहला ज़्यादा क्लोज लग रहा है 315 में, ठीक है, इसलिए हम पहला देंगे। तीसरा हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ही लैक्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी का एक और अर्थ निकल जाता है कि उसके ऊपर कोई जिम्मेवारी नहीं है ना।
सेंस नहीं लग रहा है कि वो इररिस्पॉन्सिबल है। चलिए तीन सौ सोलह, he said I had a wonderful dream last night, तो हो जाएगा he said that he had had a wonderful dream last night. Had रहे नो वर्ब रहे तो हैड को डबल हैड में बदल देते हैं, बदलते हैं कि नहीं बदलते हैं? तो तीन सौ सोलह का कौन सा हो जाएगा? किसी में नहीं है ना had had. He said that he had had a wonderful dream, last night की जगह द प्रीवियस नाइट होगा। तो चौथा में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, चौथा भी परफेक्ट नहीं है, पर एकदम सबसे अच्छा होने के लिए चौथा में he had had a wonderful dream the previous night होना चाहिए था, लेकिन वो नहीं है, इसीलिए फिर भी मानना पड़ेगा कि वही सबसे क्लोज है, क्योंकि उससे ज़्यादा क्लोज कोई नहीं है। बोले क्यों नहीं है उससे ज़्यादा? देखिए तो he said that last night he had a wonderful dream, last night का लास्ट नाइट छोड़ दिया इसलिए तीसरा एलिमिनेट हो जाएगा। फिर दूसरा यस्टरडे कर दिया है इसलिए भी एलिमिनेट हो जाएगा। अब पहला में भी लास्ट नाइट का लास्ट नाइट छोड़ दिया इसलिए एलिमिनेट हो जाएगा। चलिए तीन सौ सत्रह देख लीजिए। He said I am buying a new pen, तो he said that he was buying हो जाएगा ना ए न्यू पेन, दूसरा ऑप्शन। तीन सौ अठारह, he bade his love goodbye, है ना, तो ये तो सीधा सीधा है तीन सौ अठारह का कि he said goodbye my love. चलिए चौथा नंबर हो गया तीन सौ अठारह का। तीन सौ उन्नीस, you did not return your book yesterday said the librarian. तो लाइब्रेरियन ने मुझसे ही कहा, तो हो जाएगा the librarian said that I had. हम इसको मुझसे कहा तो आई लेके मानते हैं, और किसी दूसरे आदमी से कहा तो हम उसको ही लेके चल सकते हैं। यहाँ ऑप्शन पर डिपेंड करेगा कि मुझसे वाला ऑप्शन दिया है कि दूसरा से मान के ऑप्शन दिया है, समझ रहे हैं बात? तो यहाँ पर आई वाला कोई ऑप्शन दिया है नहीं, इसलिए इसका मानना पड़ेगा कि किसी दूसरे से ही कहा। तो the librarian said that he had not return, past indefinite से past perfect, his book the previous day, पहला ऑप्शन आ गया। तीन सौ बीस देखिए, you are all doing very well said mister Jones, तीन सौ बीस का है ना, तो mister Jones said that they were all doing very well. ये तो आसान था भाई, तीन सौ बीस का तीसरा। तीन सौ इक्कीस, I finished it several days ago Jack said, तो हो जाएगा Jack said that he, he finished है तो पास्ट परफेक्ट हो जाएगा, he had finished it several days ago की जगह बिफोर हो जाना चाहिए।
अब बिफोर तो है नहीं, तो फिर अर्लियर लेंगे उसके जगह। देखिए ऑप्शन में अगर नहीं दिया है ना, एकदम जो सही चीज़ होना चाहिए, एक एक्यूरेट चीज़ होना चाहिए, तो उससे सबसे क्लोज कौन है वो वाला देख लीजिए। तो इसमें जो सबसे क्लोज है दूसरा नंबर है, क्योंकि खाली इसमें बिफोर की जगह अर्लियर को कॉम्प्रोमाइज़ किया गया, वो भी सेंस मिलता जुलता होता है। ठीक है, 321 का दो, 322, I gave the packet to Tom who kept it a long time said Pamela. तो Pamela said that she had given the packet to Tom who had kept it a long time. She had gave नहीं होगा, पहला एलिमिनेट हो गया। That she had given the packet to Tom, ठीक है, who kept it a long time, who had kept it a long time होना चाहिए था, फिर किसी ऑप्शन में नहीं दिया है, इसीलिए तीसरा कॉम्प्रोमाइज़ करके जो सबसे करीब है मानना पड़ेगा। ठीक है, said that she had given the packet to Tom who kept it for long time, kept it for long time, kept it a long time. तो तीसरा और चौथा में बस इसी के लिए चौथा को एलिमिनेट करेंगे कि kept it for long time, kept it a long time मिलता है वहाँ से 322 से। ठीक है, तो तीसरा ऑप्शन हो जाएगा। बोलिए कि सर ये तो बड़ा मिसगाइडिंग टाइप का ऑप्शन है। भाई साहब एसएससी है, बार बार कितना बोले हम एक ही बात। 323, I was digging the garden when the doctor arrived, replied Harry. तो Harry replied that, Harry replied, देखिए जब, हाँ गलती से लग गया वहाँ पे, देखिए I was digging the garden when the doctor arrived replied Harry, यही है ना, तो ये कठिन थोड़ी है। देखिए हैरी रिप्लाइड होना चाहिए था, रिप्लाइड किसी में है नहीं तो सेड होगा, तो चौथा ऑप्शन खत्म हो जाएगा, क्योंकि यदि रिपोर्टिंग वर्ब पहले से पास्ट में था प्रेजेंट कैसे है, रिपोर्टिंग वर्ब में कैसे आप चेंज कर दीजिएगा टेंस में, चौथा चला गया है ना। I was digging है तो ही हैड बीन डिगिंग हो जाएगा। The garden when the doctor arrived है, है ना, तो व्हेन द डॉक्टर अराइव्ड, देखिए टाइम क्लॉज वाला पास्ट इंडेफिनिट मत बदलिएगा, क्योंकि पास्ट परफेक्ट तो हो ही गया ही हैड बीन, तो उस समय उसके बाद है ना, जब पहले से खोद रहा था उसके बाद डॉक्टर पहुंचा, तो पहले से जो खोद रहा था वो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो गया, ही हैड बीन डिगिंग। अब बाद में डॉक्टर पहुंचा तो बाद में जो काम हुआ वो पास्ट इंडेफिनिट ही रहेगा, इसलिए अराइव्ड का अराइव्ड रहेगा भाई साहब, जरा समझ लीजिए, तो ये दूसरा हो जाएगा। ठीक है। I would have been surprised if you had passed the examination, said the former master. The former master said that he would have been surprised if, अब ये स्टूडेंट हम हैं, हमको तो फेल होना पसंद नहीं है कि मास्टर मेरे बारे में ही बोले, लेकिन फिर भी चलिए जो ऑप्शन देगा उसी को न मानेंगे। If I had passed the examination, देखिए इफ़ वाला जो पास्ट परफेक्ट है तो पास्ट परफेक्ट ऐसे भी चेंज नहीं होता है, इसमें खाली आई के जगह फॉर्मर मास्टर के हिसाब से ही हो जाएगा चौथा ऑप्शन।
तीन सौ पच्चीस, I will put this key here said the caretaker. The caretaker said that he would put the key here के जगह देयर। तीन सौ पच्चीस का तीसरा होना चाहिए। चलिए आगे बढ़िए। I shall go tomorrow he said, तो he said that he would go tomorrow, tomorrow के जगह the next day या the following day हो जाएगा, ठीक है। और आई जो है ही के हिसाब से बदल जाएगा, शैल का शुड में नहीं वुड में बदलेगा, क्योंकि ही के हिसाब से विल होना चाहिए और विल का वुड होगा, पहला ऑप्शन, ठीक है। तीन सौ सत्ताईस, Walter said I can not do it now, तो Walter said that he could not do it then, now के then he said that, चौथा ऑप्शन, ठीक है। तीन सौ अट्ठाईस, the master said that he would see me the next day, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, the master said, अच्छा इनडायरेक्ट नरेशन दिया है, डायरेक्ट नरेशन बनाना है भाई साहब, तो आप तो पहले तो ये कर दीजिए कि रिपोर्टिंग फॉर पास्ट वाला लीजिए, सब में पास्ट, सेड the master, है ना, और ही है तो आई रहेगा तब ना, I will see you next day है, टुमारो होगा ना, तो मास्टर सेड टू मी कर सकते हैं, तो master said I will see you tomorrow, दूसरा ऑप्शन होना चाहिए तीन सौ अट्ठाईस का, ठीक है। तीन सौ उनतीस, father told Peter to clean his shoes, ठीक है, clean your shoes Peter told father, एकदम सीधा सीधा हो गया तीन सौ उनतीस का, clean your shoes Peter said father, है ना, चौथा हो गया तीन सौ उनतीस का। तीन सौ तीस, the girl said how happy I am, the girl exclaimed with joy that she was very happy, है ना, तो चार नंबर। इकतीस, Mohan says that the teacher is not at home, Mohan says teacher is not at home, तीसरा नंबर, ये तो आसान था जी, हम क्या बताएं इसमें। तीन सौ बत्तीस, he said I have done my job, तो he said that he had done his job, तीसरा, ये सब इजी इजी वाला है एकदम, इसमें टाइम वेस्ट मत कीजिए। The student said I am doing my homework, the student said that he was doing his homework, ठीक है। अब ही के जगह शी भी हो सकता है, स्टूडेंट लड़की भी तो हो सकती है, इसका बवाल मत बनाइए भाई। तीन सौ तैंतीस का एक नंबर रख लीजिए, ठीक है। चलिए आइए तीन सौ चौंतीस, I said to the boy you have no ticket, get out before you are driven out, तो I told the boy to get out, या I asked the boy, I order the boy to get out before he was driven out, ठीक है। तीन सौ चौंतीस का as he had no ticket, ये भी तो जोड़ना पड़ेगा ना, तीसरा ज़्यादा क्लोज हो जाएगा, तीसरा ही सही होगा। तीन सौ पैंतीस, अमेली, अच्छा फिर से इनडायरेक्ट नरेशन दिया है, डायरेक्ट नरेशन में बनाना है, तो Amelia is going to ask the principal for permission to go on a study tour. हाँ तो, तो जाहिर सी बात है क्या बोलेगी Amelia, we have, may we have your permission to go on a study tour, सबसे अपने प्रिंसिपल से परमिशन लेने के लिए कौन सा सबसे अच्छा तरीका होगा? मे से यूज़ करेंगे, मे से बोलते हैं ना, मे आई कम इन सर, तो चौथा ऑप्शन हो गया, ये तो आसान था। तीन सौ छत्तीस, Janet exclaimed that she had lost all her belongings at the airport that morning. ठीक है, तो भाई exclaimed that she had lost, फिर से इनडायरेक्ट नरेशन है, डायरेक्ट नरेशन में आपको बदलना है। हाँ, तो I lost all my belongings at the airport this morning, है ना, that morning का this morning होगा, और इसमें सारा फर्स्ट पर्सन लगाएँगे तब तो जेनेट के हिसाब से सी और हर में बदलेगा, तो इसमें हो जाना चाहिए तीन सौ छत्तीस का दूसरा सही है। ठीक है, तीन सौ सैंतीस, थॉमस सेड that he, अच्छा फिर से यहाँ पर आपको मिला है इनडायरेक्ट नरेशन, अब बदलना है डायरेक्ट नरेशन में, तो ये तो Thomas said that he would meet Andy, मतलब थॉमस सेड टू एंडी हम कह सकते हैं I will meet you, तो जाहिर सी बात है the following Monday will one o'clock suit you. हाँ देखिए भाई साहब, ये एकदम सेंस पर आधारित है, ये तो आपको शायद क्लास में डाउट क्लियरेंस में पूछना पड़ जाए, एकदम श्योर है। इसका पहला होगा, पहला ही होगा ना, श्योर है ना। Going to meet you Andy, I am going to meet you. तीसरा भी बहुत अच्छा हो सकता था, लेकिन वहाँ पर एंडी एंडी दो बार कर दिया, तो सेड टू एंडी, तो फिर एंडी को क्या बोलना था, अंदर एंडी बोलने का कोई ज़रूरत नहीं, सब सुपरफ्लुअस है। चलिए तीन सौ अड़तीस, Sandra said that she used to know a lot of people in Delhi but that she had fewer friends in Kolkata. ठीक है, डायरेक्ट इन इनडायरेक्ट से डायरेक्ट बोलना। सैंड्रा सेड that, तो सेड हो जाएगा, कॉमा इन्वर्टेड को हमारे जाएगा, सी है तो आई हो जाएगा, I use I use to know a lot of people in Delhi, ठीक है, but I have fewer friends in Kolkata, ऐसा हो जाएगा, चौथा ऑप्शन हो गया। तीन सौ उनचालीस, Mary said I am sorry, Mary said that she was sorry, पहला ऑप्शन होना चाहिए। तीन सौ चालीस, he said to me what are you doing, he asked me what I was doing. W H question है तो कोई अलग से कनेक्टर तो आएगा नहीं ना, पहला ऑप्शन हो जाएगा। तीन सौ इकतालीस, the technician told us how to maintain the machine in good working order. ठीक है, तो हो जाएगा the technician said this is how you maintain the machine in good working order.
ठीक है, दिस इज हाउ प्रेजेंट में है तो अंदर पूरा प्रेजेंट में रहेगा तब ना पास्ट का बात करेंगे। सेंस पे बेस्ड था, 341 का तीसरा होगा, ये चैलेंजिंग हो सकता है आपके लिए, फिर भी कंफ्यूजन हो तो क्लास में पूछिएगा, सेंस पे बेस्ड है ही ये। 342, he said to me you need not worry, तो he assured me that I need not worry, है ना। अब ये जाहिर सी बात है, टोल्ड भी हो सकता था, बोलिए अश्योर्ड आपका है लिखे। अब किसी को बोलते हैं चिंता मत करो, तो आप उसको आश्वासन देते हैं ना, आप उसको विश्वास दिलाते हैं ना, सोच के देखिए थोड़ा, तो विश्वास दिलाते हैं तो टोल्ड से ज़्यादा अश्योर्ड अच्छा होगा कि नहीं होगा, इसलिए 342 का दूसरा। 343, Vikram said to Gopal what did the bear tell you in your ears, तो ये सेड नहीं होगा, आस्क्ड में बदल जाएगा, है ना, और दैट नहीं लगेगा क्योंकि व्हाट है डब्ल्यू एच वर्ड तो वही काम करेगा, इसलिए 343 का चौथा हो जाएगा। ठीक है। 344, Jane said to me do you want to dance, तो Jane asked me if I wanted to dance, तीसरा, ये आसान था। 345, it is a cold day today cried the boy, the boy exclaimed that it was a cold day that day, it was cold that day ऐसे भी बोल सकते हैं, it was a cold day that day की जगह it was cold that day ऐसे बोल सकते हैं। चौथा नंबर सबसे ज़्यादा क्लोज, सही। 346, could you, could I have a cup of coffee she said, तो ये एक तरह का प-, पूछना हो गया ना, she asked if she could have, या इफ शी, हाँ, if she could have a cup of coffee, तीसरा नंबर हो जाएगा 346 का। 347, do, do your duty the father told his son, the father advised his son, advice है तो फिर टू लग जाएगा, टू डू हिज ड्यूटी, पहला नंबर। 348, have you finished your work Ahmad asked Vinod, तो क्या हो जाएगा भाई, Vinod asked Ahmad whether he had, चूंकि प्रेजेंट परफेक्ट है तो पास्ट परफेक्ट में बदल देगा, तो पहला हो जाएगा he had finished his work. 349, Jennifer said what will you do when you leave school, तो बहुत आसान है, जेनिफर आस्क्ड, अच्छा किसी लड़की के लिए दे दिया है नाम, ठीक है, asked her what she would do when she leaves school, नहीं यहाँ सिर्फ व्हेन शी लेफ्ट स्कूल होना चाहिए ना, ठीक है। 349 क्लास में पूछिएगा, यहाँ पर ऑप्शंस में गड़बड़ है थोड़ा, इसको सुधारना पड़ेगा, लीव्स के जगह लेफ्ट हो जाएगा, ठीक है। 350 जो लास्ट है इस वीडियो एपिसोड का, please be patient and the letter will come said the teacher to the student, the teacher advise the student to be patient and wait for the letter. Sense के आधार पे चौथा होगा, थोड़ा सा सेंस है इसमें। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगले एपिसोड में आगे के क्वेश्चंस के साथ। Thank you.